नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel SB medicine में। आज अपन बात करेंगे Domspas suspension के बारे में। Domspas suspension को पिल कंपनी बनाती है, जिसकी प्राइस है साठ रुपये पचास पैसे पर सायरप। ये तीस एम एल के पैक में होती है, जो कि एक प्लास्टिक बेस के पैकिंग में होती है, जिसका जो कंटेंट्स है वो है dimethicone चालीस एम जी और Domperidone होता है इसमें पाँच एम जी और dicyclomin hydrochloride होता है इसमें दस एम जी। इसका यूज़ आप डॉक्टर की सलाह से करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। यह suspension आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। Domspas suspension का यूज़ बच्चों में किया जाता है, जैसे कि अगर बच्चे को पेट दर्द हो रहा है, उल्टी हो रही है, जी घबरा रहे हैं या फिर उसको गैस बन रही है, तब इस suspension का यूज़ आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। साथ ही अगर आपके पेट में ऐंठन की शिकायत है, डिहाइड्रेशन के कारण कोई परेशानी है, आईबीडी है, क्रोहन डिसीज़ है, पेट में सूजन आ गई है, अल्सरेटिव कोलाइटिस है, कब्ज की समस्याएं या किसी भी तरह की गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल समस्याएं, तो ऐसी सभी समस्याओं में यह suspension काफ़ी ज़्यादा असरदार suspension है। क्या होता है कि बच्चे बहुत सी बार कुछ भी खा लेते हैं, जिस कारण उनको पेट में दर्द, मतलब पेट में दर्द होके बहुत ज़्यादा समस्या हो जाती है, कभी दस्त लग जाते हैं, उल्टियाँ होने लग जाती हैं, उनको खाना हजम नहीं होता है और फिर उनको अजीर्ण हो जाता है, पेट फूल जाता है उनको, और तो ऐसी क्या का, काफ़ी सारी कंडीशंस हैं जिनकी वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। तो ऐसी सभी प्रॉब्लम्स में इस सायरप का यूज़ बच्चे को बहुत ज़्यादा आराम दिलाएगा। इसमें होने वाला डाइसाइक्लोमाइन एक एंटी स्पास्मोडिक है जो बच्चे के पेट और उनकी आंतों में जो मांसपेशियां हैं उनको रिलैक्स करती हैं, और dimethicone एक एंटी फॉर्मिंग एजेंट है जो गैस के जो बुलबुले थे उनको तोड़ते हैं और उन्हें पास करने में हेल्प करते हैं, और Domperidone एक प्रोकाइनेटिक है जो उल्टी और जी घबराने को कंट्रोल करती हैं। कई बार आपने देखा होगा कि बहुत से छोटे बच्चे रात में बहुत ज़्यादा रोते हैं, वो उनके पेट दर्द की वजह से रोते हैं, क्योंकि बहुत सी बार क्या होता है कि माँ का दूध उनको पचता नहीं है, या फिर वो माँ का दूध पचने में उनको बहुत ज़्यादा समय लग जाता है और उनको कब्ज की वजह से परेशानी होने लग जाती है। मतलब क्या होता है कि अगर बच्चा टाइम पे दस्त नहीं कर रहा है तो भी उसके पेट संबंधी समस्या होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होने लग जाते हैं और फिर उनको पेट दर्द करता है और इस वजह से वो रोते हैं। तो ऐसी कंडीशंस में भी अगर उनका पेट दर्द कम हो जाए, उनकी गैस कम हो जाए, तो उनको क्या थोड़ा रिलैक्स फील हो जाता है। तो ऐसे में आप ये Domspas यूज़ कर सकते हो। इसमें क्या है कि Domperidone है तो ये क्या करता है कि उसके उल्टी और जी घबराने के प्रॉब्लम्स को कम करता है, और dimethicone उसकी क्या गैस है, अगर बच्चे में एंटीफॉर्मिंग है तो ये क्या उसकी गैस पास करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। डोज की अगर अपन बात करें तो एक से तीन साल तक के बच्चों में से एक से ढाई एम एल सुबह शाम और तीन साल से बड़े बच्चों में से ढाई से पाँच एम एल सुबह शाम देने की आपको कहा जा सकता है। पर बेटर ये रहेगा कि जितना और जैसे आपके डॉक्टर ने बताएं वैसे आप इसका यूज़ कर लें।
बात कर लेते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो इसके जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको नजर आ सकते हैं वो हैं उबकाई आना, मुंह में सूखापन रहना, चक्कर आना और ब्लड विजन की प्रॉब्लम्स आपको नजर आ सकती हैं। वैसे साइड इफेक्ट कुछ टाइम के होते हैं, कुछ टाइम बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। हाँ, अगर इनके अलावा आपको कोई अदर कंडीशंस क्रिएट होती हैं या फिर यही साइड इफेक्ट लंबे टाइम तक बने रहते हैं, तब ऐसे में आप इसका यूज बंद करें और अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको ये video जरूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thankyou.